हाय एवरीवन, मैं हूं आकाश रजक और आप देख रहे हैं RS films productions. बहुत सारे लोग मुझसे ईमेल्स पर, कमेंट्स पर, इंस्टाग्राम्स पर अक्सर ये पूछते रहते हैं कि cv कैसे तैयार किया जाता है। cv यानी होता है Curriculum Vitae, तो इसे कैसे रेडी किया जाता है, कैसे अगर आप फिल्म मेकिंग से रिलेटेड है, आप डायरेक्टर है, राइटर है या आप प्रोड्यूसर है, तो आप कैसे अपना cv तैयार करेंगे। देखिए, cv का यूज़ कहाँ पर होता है मैं आपको बता दूं। अगर आप वेब सीरीज़ को या शॉर्ट फिल्म को या फीचर फिल्म को बनाना चाहते हैं, आप उसे अप्रूवल के लिए पिच कर रहे हैं, तो वहाँ पर आपसे cv मांगा जाता है। आप कोई एपिसोड या फिर ट्रेलर वगैरह पिच कर रहे हैं तो भी वहाँ पर cv आपसे मांगा जाएगा। फिर आप एज अ राइटर कहीं पर जा रहे हैं अपनी स्टोरी को लेकर, अपनी स्क्रिप्ट को लेकर, तो इसमें भी कभी कभी, यूजुअली नहीं लेकिन कभी कभी यहाँ पर cv आपसे मांगा जा सकता है। तो cv actual में होता क्या है? cv में होता है कि आपका वर्क एक्सपीरियंस क्या है, आपने क्या क्या किया है। अगर आप फ्रेशर है तो भी आप में क्या क्या टैलेंट्स है, आप क्या क्या कर सकते हैं, वो सभी चीजें उसमें लिखी जाती है। तो उसके तैयार करने का एक फॉर्मेट होता है कि किस तरीके से cv को बनाया जाता है। तो वो पूरा प्रॉपर फॉर्मेट मैं आप लोगों को आज बताने वाला हूं और cv में क्या क्या चीजें आप लिख सकते हैं, क्या क्या पॉइंट्स आप लिख सकते हैं, ये सभी मैं आप लोगों को बताने वाला हूं। तो देखते रहिए इस वीडियो को पूरा लास्ट तक। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आप लोगों को अपने ऑनलाइन स्क्रिप्ट राइटिंग कोर्स के बारे में जरा बता दूं। मैंने एक ऑनलाइन स्क्रिप्ट राइटिंग का कोर्स लॉन्च किया है जिसका नाम है A to Z script writing course. उस कोर्स को आप घर बैठे ज्वाइन कर सकते हैं और आप ऑनलाइन उस कोर्स को कर सकते हैं और उस कोर्स में आपको प्रोफेशनल स्क्रिप्ट राइटिंग सिखाई जाएगी। आप जब इस कोर्स को कंप्लीट कर लेंगे तो आपको एक सर्टिफिकेट दिया जाएगा जो आपके लिए एक प्लस पॉइंट का काम करेगा प्रोड्यूसर्स को कन्विंस करने में। तो आप जरूर ज्वाइन कीजिए उस कोर्स को। कोर्स को ज्वाइन करने के लिए, फी वगैरह पता करने के लिए या फिर इंक्वायरी करने के लिए आप हमें स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं या फिर आप हमें व्हाट्सएप भी कर सकते हैं। तो जरूर ज्वाइन कीजिए इस कोर्स को प्रोफेशनल फिल्म स्क्रिप्ट राइटर बनने के लिए। तो चलिए अब मैं आप लोगों को बताता हूं कि cv कैसे बनाई जाती है। तो इसके लिए चलना पड़ेगा आप लोगों को मेरे लैपटॉप के स्क्रीन पर।
तो चलिए मैं आपको बताता हूँ cv यानी Curriculum Vitae का क्या फॉर्मेट होता है। देखिए, इसमें जो फॉर्मेट आपको बताया जा रहा है ये फॉर्मेट एक मेन फॉर्मेट है। इस तरह के और भी फॉर्मेट्स होते हैं Curriculum Vitae के। तो आपको क्या करना है, आपको कोई सा भी राइटिंग सॉफ्टवेयर ओपन कर लेना है। जैसे आप वर्डपैड यूज कर सकते हैं, आप नोटपैड यूज कर सकते हैं, वर्डपैड पर भी आप लिख सकते हैं। तो कोई सा भी आप राइटिंग सॉफ्टवेयर यूज करके इसे बना सकते हैं। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, आप Curriculum Vitae हेडिंग में लिख लीजिए। मैं यहाँ पर MS Word software use कर रहा हूँ। तो देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है हेडिंग में Curriculum Vitae बोल्ड लेटर्स में, आप उसे अंडरलाइन कर देंगे तो ज्यादा बेटर रहेगा। उसके बाद आप अपना नाम बोल्ड लेटर्स में लिख करके उसे अंडरलाइन कर दीजिए। देखिए यहाँ पर मैंने अपना नाम लिख रखा है आकाश रजक और उसके बाद फिर मैंने उसे अंडरलाइन कर दिया है, ये बोल्ड लेटर्स में रहेगा। उसके बाद फिर आपको क्या करना है, contact and address next line में लिखना है, तो उसे भी आप अंडरलाइन कर देंगे। जरूरी नहीं है कि आप यहाँ पर कॉन्टैक्ट एंड एड्रेस को बोल्ड करें। उसके बाद फिर आप नीचे में मोबाइल नंबर लिखेंगे, मोबाइल नंबर आप अपना यहाँ डाल देंगे। उसके बाद आप ईमेल आईडी अपना लिखेंगे, ईमेल आईडी आप यहाँ पर अपना डाल देंगे, जैसे मैंने डाल रखा है ईमेल आईडी। उसके बाद आप एड्रेस लिखेंगे, अपना पूरा एड्रेस आप यहाँ पर लिख देंगे। मैंने ये एड्रेस का कॉलम खाली छोड़ा है क्योंकि मैं नहीं चाहता कि एड्रेस जो है मैं अपनी एड्रेस को पब्लिक करूँ।
तो उसके बाद ये एड्रेस लिखने के बाद आप अपना यहाँ एक फ़ोटो अटैच कर दें। फोटो आप इमेज के ऑप्शन में, इंसर्ट के ऑप्शन में जाएंगे और फिर यहाँ पिक्चर के ऑप्शन में जाएंगे, तो आप यहाँ से फिर अपनी इमेज को यहाँ पर अटैच कर सकते हैं। तो फिर इमेज अटैच करने के बाद एक आप स्पेस छोड़ दें, एक लाइन आप छोड़ दें। उसके बाद फिर आप क्वालिफिकेशन लिखें। इसमें आपको आपकी क्वालिफिकेशन लिखनी होगी, यानी आप कितने पढ़े लिखे हैं, आपकी क्या क्या डिग्रीज है, आपको क्या क्या एक्स्ट्रा नॉलेजेस है, वो भी आप यहाँ पर क्वालिफिकेशन में लिख सकते हैं। जैसे यहाँ पर मैंने लिख रखा है इंटरमीडिएट विथ साइंस PCM यानी फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ्स, फिर कॉमा देके फिर और आगे आप लिख सकते हैं, जैसे मैंने यहाँ लिखा है ग्रेजुएटेड विथ इंग्लिश ऑनर्स, फिर कॉमा देके बीएड, फिर कॉमा देके कंप्यूटर नॉलेज। तो इस तरीके से आप अपनी क्वालिफिकेशंस को यहाँ पर लिख सकते हैं। तो ये लिखने के बाद आप फिर से नीचे एक कॉलम बना लीजिए, एक लाइन आप छोड़ करके फिर से एक कॉलम बना लीजिए मूवी स्किल्स का। यानी ये जो आप Curriculum Vitae बना रहे हैं ये मेनली आप मूवी के लिए बना रहे हैं, आप राइटर है या फिर आप फिल्म मेकर है तो आप इसे कहीं पर सबमिट कर रहे हैं, तो आपको मूवी के पर्पज से बनाना है। तो आप यहाँ पर अपनी मूवी स्किल्स लिख दीजिए। तो मूवी स्किल्स को लिख करके फिर से आपको इस तरीके से लाइनिंग दे देना है, जैसा कि आपने क्वालिफिकेशन में लाइनिंग दिया है। उसके बाद फिर आपको अपने मूवी स्किल्स लिखने हैं, यानी आप मूवी में क्या क्या कर पाते हैं। तो देखिए मैंने जैसे यहाँ पर लिख करके रखा है, आप एग्जाम्पल देख लेंगे तो आपको अच्छे से समझ में आएगा। और देखिए मैं यहाँ पर एक बात आपको कहना चाहूंगा कि आप वही चीजें लिखे जो आप रियली में करना जानते हैं। अगर आपको नहीं आती है वो चीज तो आप इसमें मूवी स्किल्स में मत लिखिए, आपको जितना आता है आप वही लिखिए, वो ज्यादा बेटर रहेगा। सपोज मान लीजिए कि आपको एडिटिंग नहीं आती है और आपने उसे लिख दिया तो फिर ये अच्छी नहीं है, क्योंकि आप किसी को भी Curriculum Vitae सबमिट करेंगे तो आपके मूवी स्किल्स को देख करके फिर आपसे आगे डील करेंगे। तो इसीलिए आप जो सही है वही लिखें। तो देखिए मूवी स्किल्स में मैंने लिख रखा है film making knowledge, film script writing knowledge, film direction knowledge, film editing knowledge, acting skills, film making teaching skills, dancing. तो ये सभी चीजें आप देख लेंगे कि आपको क्या क्या आता है और आप उस हिसाब से यहाँ पर खुद लिख सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट लाइन में आप फिर से स्पेस छोड़ देंगे, एक लाइन आप छोड़ देंगे। उसके बाद फिर आप ऑब्जेक्टिव लिखेंगे, यानी आपका मकसद क्या है। ऑब्जेक्टिव को फिर आप इस तरीके से लाइनिंग यहाँ पर कर देंगे। उसके बाद फिर आप अपना ऑब्जेक्टिव लिख लेंगे। ऑब्जेक्टिव जैसे मैंने लिख रखा है यहाँ पर, becoming a successful film script writer, director and film maker in Bollywood, यानी एक successful film script writer, director और फिल्म मेकर बनना। नेक्स्ट पॉइंट में मैंने लिखा है providing knowledge to film strugglers and motivating them to become successful, यानी फिल्म स्ट्रगलर्स को नॉलेज देना और उनको मोटिवेट करना अपने लाइफ में सक्सेसफुल होने के लिए। तो ये दोनों पॉइंट्स मैंने लिख रखा है और ये दो पॉइंट्स जो है आप लिख सकते हैं और आप कितने भी पॉइंट्स लिख सकते हैं, जैसे आपका जो भी पॉइंट्स है, आपका जो भी ऑब्जेक्टिव्स है, आप उसे 2-3 पॉइंट्स 4 पॉइंट्स में लिख सकते हैं।
उसके बाद नेक्स्ट आपको लिखना है वर्क एक्सपीरियंस। तो वर्क एक्सपीरियंस में आपको वही चीज़ें लिखनी है जो आपका वर्क एक्सपीरियंस है, आपने क्या क्या पहले किया है फिल्म इंडस्ट्री में, वो आप लिख सकते हैं। तो देखिए यहाँ पर मैंने लिख रखा है proprietor of Drishya Films which is a film production house WIFPA registered. तो यहाँ पर मैंने लिख रखा है दृश्य फिल्म्स का मैं प्रोप्राइटर हूँ और ये एक प्रोडक्शन हाउस है जो विफ्पा रजिस्टर्ड है, Western India Film and TV Producers Association से ये रजिस्टर्ड है। उसके बाद फिर SWA regular membership यहाँ पर लिखा हुआ है, तो आप इस तरीके से आप भी लिख सकते हैं कुछ कुछ चीज़ें जो रियल है आपके वर्क एक्सपीरियंस में। फिर director of RS education high school, ये भी आप लिख सकते हैं, अगर कुछ एक्स्ट्रा आप कर रहे हैं तो वो भी आप लिख सकते हैं यहाँ पर, जैसे मैंने यहाँ लिखा है director of RS education high school. फिर नेक्स्ट पॉइंट में मैंने लिखा है maker of a number of short films for YouTube like the haunted tree, fashion वाली बीवी एटसेट्रा। तो इस तरीके से अगर आपने कुछ किया है तो भी आप लिख सकते हैं, चाहे आपने छोटा किया है या फिर बड़ा किया है, आप उसे लिख सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट मैंने लिखा है YouTube creator with more than 9.5 thousand subscribers. The name of the YouTube channel is RS Films Productions, which provides the subscribers filmmaking knowledge, film script writing knowledge, film direction knowledge and film editing knowledge. तो यहाँ पर मैंने लिखा है कि जो YouTube, मैं एक YouTube creator हूँ, 9.5 थाउजेंड सब्सक्राइबर्स है मेरे, और YouTube channel का नाम है RS films productions, जो लोगों को, जो सब्सक्राइबर्स को फिल्म मेकिंग की नॉलेज देता है, फिल्म स्क्रिप्ट राइटिंग की नॉलेज देता है, फिल्म डायरेक्शन की नॉलेज देता है, फिल्म एडिटिंग की नॉलेज देता है। उसके बाद फिर नेक्स्ट पॉइंट में मैंने लिखा है teacher of online film script writing course, film making course, film direction course and film editing course through video contents and webinars. यानी मैं एक टीचर भी हूँ जो ऑनलाइन फिल्म स्क्रिप्ट राइटिंग सिखाता है, जो फिल्म मेकिंग सिखाता है, फिल्म डायरेक्शन सिखाता है, फिल्म एडिटिंग सिखाता है, वीडियो कंटेंट्स और वेबिनार्स के थ्रू। उसके बाद फिर नेक्स्ट पॉइंट है presently working on film nepotism, यानी मैं प्रेजेंटली नेपोटिज्म मूवी पर काम कर रहा हूँ। उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट है writer of e books which are published on Instamojo, यानी मैं ई बुक्स का राइटर हूँ जो इंस्टामोजो पर पब्लिश्ड हुई है। The names of the books are concept से स्क्रीन प्ले तक का सफर, यानी जो बुक्स है उनका जो नाम है वो है कॉन्सेप्ट से स्क्रीन प्ले तक का सफर, जो स्क्रीन प्ले राइटिंग पर बेस्ड है, यानी यहाँ लिखा हुआ based on screen play writing. फिर ये सभी मेरे बुक्स के नाम लिखे हुए हैं जो जो मैंने लिखे हैं। तो इस तरीके से अगर आपने भी किया है तो आप भी लिख सकते हैं। तो ये रहा वर्क एक्सपीरियंस। आपको भी अपना वर्क एक्सपीरियंस लिखना है कि फिल्म इंडस्ट्री में आपने क्या किया है, तो इस तरीके से आप लिख सकते हैं। उसके बाद आप अपना वर्क एक्सपीरियंस लिख करके फिर आप पर्सनल डिटेल्स पे आ जाएंगे। देखिए यहाँ पर मैं आपको एक बार फिर से बता दूं कि आप जब भी वर्क एक्सपीरियंस लिखते हैं तो वही लिखिए जो रियल है। अगर आप कुछ भी ऐसी चीजें लिखते हैं जो आपने नहीं किया है तो फिर ये अच्छी बात नहीं होती है। अगर फिर आप जिसके साथ डील कर रहे हैं उन्हें पता चल जाएगा तो फिर आप लोगों के बीच में तनाव हो सकता है। तो इसीलिए आप वही चीजें लिखिए जो रियल में आपका वर्क एक्सपीरियंस है। उसके बाद फिर आपको एक गैपिंग छोड़ना है लाइन की, और उसके बाद आप अपने पर्सनल डिटेल्स लिख सकते हैं। पर्सनल डिटेल्स मैंने यहाँ पर सभी हटा दिया है क्योंकि ये सबकी पर्सनल डिटेल्स होती है, तो मैंने भी इसे हटा दिया है। जेंडर आपको लिखना है, आप मेल है या फीमेल है, डेट ऑफ बर्थ आपको अपना लिखना है, फिर आपको अपना नेशनलिटी लिखना है, फिर आपको अपना लैंग्वेज प्रोफिशिएंसी लिखना है, आप कौन कौन से लैंग्वेजेस में बात कर सकते हैं या लिख सकते हैं। मैं अपनी बात करूँ तो मैं इंग्लिश और हिंदी में बोल सकता हूँ, लिख सकता हूँ। फिर आपको अपना मैरिटल स्टेटस लिखना है, यानी आप शादीशुदा है या नहीं है। फिर आपको अपना फादर्स नेम लिखना है। तो ये आप अपने पर्सनल डिटेल्स को लिख लेंगे। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर cv को हमने कितने स्टेप्स में तैयार किया है। देखिए, पहला स्टेप है कॉन्टैक्ट एंड एड्रेस, दूसरा स्टेप है क्वालिफिकेशन, तीसरा स्टेप है मूवी स्किल्स, चौथा स्टेप है ऑब्जेक्टिव, पांचवा स्टेप है वर्क एक्सपीरियंस और छठा स्टेप है पर्सनल डिटेल्स। तो इस तरीके से आप भी इन 6 स्टेप्स में अपने cv यानी Curriculum Vitae को रेडी कर सकते हैं। तो I hope कि आपको वीडियो जरूर पसंद आया होगा। इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए।
तो आप लोगों ने जाना कि cv को कैसे तैयार किया जाता है। अब जब भी आपको कहीं पर से भी cv मांगा जाए तो आप आसानी से इस तरीके से भेज सकते हैं। और बिल्कुल आप सभी लोग अपना एक cv ready ज़रूर कर लीजिए ताकि कभी भी आपको इसकी ज़रूरत पड़े तो आप तुरंत उसे सेंड कर सके या फिर आप उसे दिखा सके। तो उम्मीद करता हूं कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो उसे लाइक और शेयर जरूर कीजिए। चैनल पर नया है तो उसे सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। और मेरा एक और चैनल भी है जिसका नाम है बॉलीवुड को जानो, उस चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कीजिए। उस चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। उस चैनल में आपको बॉलीवुड से रिलेटेड न्यूज़ मिलेंगी, बॉलीवुड में क्या चल रहा है ये जानने को मिलेगा। उस चैनल को आपको सब्सक्राइब जरूर करना चाहिए क्योंकि फिल्म मेकिंग से अगर आप रिलेटेड है तो आपको ये पता होना चाहिए कि फिल्म में क्या हो रहा है, फिल्म इंडस्ट्री में क्या चल रहा है। तो जरूर सब्सक्राइब कीजिए उस चैनल को। फिर मिलते हैं हम लोग एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।
अगर आप एक प्रोफेशनल फिल्म स्क्रिप्ट राइटर बनना चाहते हैं तो आप film writer director Akash Rajak द्वारा डिज़ाइन की गई online script writing course join कर सकते हैं। इस कोर्स का नाम है A to Z script writing course, जिसे आप अपने घर बैठे व्हाट्सएप की मदद से कर सकते हैं। 4 महीने के इस कोर्स में आपको स्क्रिप्ट राइटिंग की छोटी से छोटी बारीकियों और बड़े से बड़े टॉपिक को वीडियो के माध्यम से एग्जाम्पल सहित सिखाया जाएगा। कोर्स की सिलेबस स्क्रीन पर दिखाई जा रही है। इस कोर्स को हर उम्र के लोग कर सकते हैं जो हिंदी लिखना और पढ़ना जानते हैं। कोर्स के दौरान अगर आपको कोई भी डाउट होती है तो आप हमें व्हाट्सएप या कॉल करके अपने डाउट को क्लियर करवा सकते हैं। इस कोर्स को कंप्लीट सीखने, समझने और प्रैक्टिस करने के बाद आप एक प्रोफेशनल फिल्म स्क्रिप्ट राइटर बनकर सफलता की बुलंदियों को छू सकते हैं। A to Z script writing course को ज्वाइन करने के लिए या अधिक जानकारी लेने के लिए आप स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर कॉल या व्हाट्सएप कर सकते हैं। धन्यवाद।